अगर मैं आप लोगों से बोलूं कि हर एक कंपनी Android का रास्ता छोड़ के अपना खुद का ओएस बनाएगी और MediaTek Qualcomm का रास्ता छोड़ के अपने खुद के प्रोसेसर बनाएगी, तो शायद आप में से ज़्यादातर लोग मेरी बात से डिसएग्री कर सकते हो, क्योंकि आज के समय में एक अच्छे मोबाइल फ़ोन के अंदर एक नया Android का operating सिस्टम होना ज़रूरी है, लेटेस्ट MediaTek या Snapdragon का फ्लैगशिप प्रोसेसर होना ज़रूरी है और उसे हम यहाँ पे फ्लैगशिप कहते हैं। लेकिन ये कहानी शायद चाइनीज़ कंपनीज बहुत तेज़ी से बदलती है। दो ऐसी चाइनीज कंपनी के रीसेंट एग्जांपल मैं बता रहा हूँ जिनकी कुछ ऐसी रिपोर्ट्स आई और पता चलता कि अगर ये सब हो रहा है ना तो डेफिनेटली कुछ बड़ी चीज़ हो सकती है आने वाले फ्यूचर में। सबसे पहले बात करता हूँ Xiaomi की। Xiaomi जैसी कंपनी अपना खुद का प्रोसेसर यहाँ पे बना सकती है, जिसके बारे में बताया जा रहा है कि ये प्रोसेसर उनके मोबाइल फ़ोन प्लस उनकी ईवीज के अंदर यूज होगा। देखो, Xiaomi जैसी कंपनी मोबाइल फ़ोन बहुत लंबे समय से बना रही है और बहुत अच्छे फ़ोन्स भी बनाए हैं, कई बार कुछ दिक्कतें भी करी हैं और एक ज़माने में सर्ज एस वन नाम का खुद का प्रोसेसर निकालने की भी कोशिश करी थी, लेकिन वो इनका रास्ता यहाँ पे तक खास चला नहीं। लेकिन अब रिपोर्ट आती है कि Xiaomi कंपनी अपना खुद का self design mobile phone processor बना सकती है अपकमिंग स्मार्टफोन्स के लिए और ये टोटली सफिशिएंट अपना प्रोसेसर बनाना चाहती है, जिस तरीके से वो अपनी जो मार्केट प्रेजेंस होती है वो यूनिक रख सके और अपनी जो रिलायंस होती है Qualcomm और MediaTek के ऊपर वो कम से कम कर सके। इसके बारे में बताया जा रहा है कि इसके ऊपर ऑलरेडी काम होना शुरू हो गया चाइना में और इसका जो मास प्रोडक्शन होता है चिप्स का ये 2025 में शुरू हो जाएगा और 2025 के एंड या फिर हो सकता है 2026 तक हम लोग इसके प्रोडक्ट्स यहाँ पर हम देखें। देखा जाए तो इवन ये भी समझ में आता है कि ये अपने प्रोसेसर के ऊपर इसलिए भी काम कर रहे हैं क्योंकि हर एक कंपनी यहाँ पर किसी दूसरी कंपनी के ऊपर रिलाई नहीं करना चाहती। मतलब एक छोटा सा एग्जांपल बताता हूँ, मार्केट में सिर्फ एक ऐसी कंपनी जो अपना खुद का प्रोसेसर भी डिजाइन करती है, सॉफ्टवेयर भी बनाती है, सारी चीज़ें खुद करती है और वो है एप्पल। एप्पल के अंदर होता है वर्टिकल इंटीग्रेशन, यानी कि सारी की सारी चीज़ें एप्पल के कंट्रोल में होती है। यहाँ पे Android साइड में चीज़ें किसी भी एक कंपनी के कंट्रोल में नहीं है। यहाँ पे सॉफ्टवेयर है गूगल के पास, प्रोसेसर होता है आपका MediaTek या Snapdragon के पास, और फिर बाकी के कंपोनेंट्स भी अलग अलग जगह रहते हैं। और मोबाइल फ़ोन कंपनीज क्या कहती हैं कि कुछ पार्ट्स इधर से लिए, कुछ पार्ट उधर से लिए, तो आपस में लेके एक मोबाइल फ़ोन बना कर दे दिया। कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पर इसी तरीके से चलती हैं, लेकिन हाँ यहाँ पे प्रोडक्ट्स जो रहते हैं वो कई बार काफ़ी एडवांस तरीके से यहाँ पे बनाए जाते हैं। और एक सिंपल सी बात है कि किसी भी कंपनी को अगर लॉन्ग टर्म में यहाँ पे खेलना है ना तो उसे वर्टिकल इंटीग्रेशन में जाना पड़ेगा, उसे सारी की सारी चीज़ें खुद ही हैंडल करनी पड़ेंगी, तभी जाके वो लंबा सर्वाइव कर सकती है। नहीं तो अगर किसी भी कंपनी की अगर उनकी डिपेंडेंसी रही तो कल को मार्केट में कोई भी चेंज आ जाए, कोई भी नया लॉ आ जाए, कोई भी नया रिस्ट्रिक्शन आ जाए, ये कंपनी रातों रात खत्म हो सकती है। और चाइनीज कंपनीज के ऊपर तो डेंजर और बढ़ गया जब यूएस में अब ट्रंप वापस आ रहा है, और अगर आपको याद होगा तो डोनाल्ड ट्रंप की गवर्नमेंट ने ही हुआवे के ऊपर बैन लगाया था, जिस कारण से हुआवे गूगल के Android को यूज नहीं कर सकती और उसके बाद उन्होंने अपना हार्मनी ओएस निकाला था। और अगर एस टाइप का रिस्ट्रिक्शन Xiaomi या किसी दूसरी कंपनी के ऊपर लग गया तो उन्हें आगे चल के बिजनेस करने में बहुत दिक्कत हो सकती है। इसीलिए चीजें यहाँ पे धीरे धीरे बदलना शुरू कर दी। वहीं बात करूँ operating सिस्टम की ना, हुआवे का हार्मनी ओएस तो आपको याद है, अभी तक ये हार्मनी ओएस Android के फोर्क वर्जन पे था, क्योंकि Android के ऊपर एक नया ओएस बना पाना कंपेरेटिवली इजी था, तो आपको ज्यादा चीजें चेंजेस करने की जरूरत नहीं थी, एपीके का सपोर्ट था, बेसिक सारी चीजें तैयार थी, बस उसको अपने हिसाब से डिजाइन कस्टमाइज करना था, मॉडिफाई करना था, चीजें प्रेजेंट करनी थी। लेकिन अब समझ में आता है कि 2025 में हार्मनी ओएस का जो अगला वर्जन आएगा टोटली डिफरेंट होगा, जो Android वर्जन से टोटली इंडिपेंडेंट होगा, यानी कि इसका कोई भी जो रिलायंस रहती है वो Android के ऊपर नहीं रहेगी, इसकी ऐप सेपरेट रहेगी, ये पूरी की तरीके से अलग रहेगा। और अगर इस टाइप की चीज अगर हार्मनी ओएस यहाँ पे क्रैक कर लेता है, अगर चाइनीज मार्केट में भी क्रैक कर लेता है, तो ये बहुत बड़ी चीज हो सकती है। क्योंकि अभी तक देखा जाए ना तो मार्केट के था तो सिर्फ दो टाइप के ओएस है, आईओएस चलता है या Android चलता है। लेकिन इसके अलावा अगर तीसरा ओएस अगर चाइनीज मार्केट में अगर आ जाता है ना तो ये बहुत बड़ी चीज होगी। यस, क्योंकि आज के समय मार्केट में स्पेस बचा नहीं है, लेकिन किसी पर्टिकुलर रीजन में अगर Android और आईओएस की मोनोपोली इस तरीके से टूट रही है तो वो एक काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ होगी देखने वाली। इसके साथ ही आने वाले समय में ओएस वाली रेस में AI वाले जो ओएस होंगे वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि फ्यूचरिस्टिक चीज़ अब मोबाइल फ़ोन से निकल के AI में जा रही है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाले अगर ओएस यहाँ पर अगर मार्केट में अगर और पॉपुलर होते हैं वो देखने वाली बात यहाँ पर रहती है। इसके साथ ही चलिए यहाँ पे बात कर ली आपके Android फ़ोन कंपनीज के बारे में, लेकिन अब बात करना चाहूँगा इंडिया के यहाँ पे इलेक्ट्रिक टू व्हीलर मार्केट में। यहाँ पे होंडा ने फाइनली अपना एक्टिवा इलेक्ट्रिक को अनाउंस कर दिया, जिसके अंदर नाम है एक्टिवा ई और एक्टिवा क्यू सी वन। देखा है तो क्यू सी वन उनका कैसा प्रोडक्ट है जो आपको ज्यादातर जगह सेम देखने को मिलने वाला है और इसकी अवेलेबिलिटी ऑलमोस्ट पैन इंडिया रहेगी। लेकिन ये प्रोडक्ट जो है वो बिल्कुल ही अफोर्डेबल कैटेगरी का बनाया जाएगा और बिल्कुल ही इसको सबसे सस्ता इलेक्ट्रिक स्कूटर बना के रखा जाएगा। बात करें तो इसके अंदर जो बॉडी रहेगी वो यहाँ पर आपको प्लास्टिक या फाइबर की देखने को मिलेगी। यहाँ पे कोई हब मोटर देखने को मिलेगी जो डायरेक्टली टायर के अंदर फिट है और जो बैटरी की कैपेसिटी वो है 1.5 किलोवाट आवर की। क्लेम किया जा रहा है 80 किलोमीटर की रेंज, लेकिन हाँ ये एक सर्टिफाइड रेंज होती है और सर्टिफाइड रेंज और रियल रेंज के अंदर डिफरेंस होता है 25% का, तो 80% अगर आप 25% कम कर देंगे उतनी रियलिस्टिक रेंज देखने को मिलेगी। हालांकि बात की जाए तो इसकी प्राइसिंग अभी तक अनाउंस नहीं की गई है और ये बिल्कुल ही एंट्री लेवल प्रोडक्ट के रूप में सामने आएगा और हाँ जनवरी में ही इसकी प्राइसिंग को अनाउंस किया जाएगा और आप इसकी प्राइसिंग एक लाख रुपए के अंदर यहाँ पे समझ सकते हैं। इसके अलावा जो मेन एक्टिवा इलेक्ट्रिक है जिसे एक्टिवा ई भी कहा जा रहा है, ये अभी इसके सिलेक्टेड सिटीज में मिलेगी और मेट्रो सिटीज को टारगेट किया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे होंडा क्या कर रही है, स्वैपेबल बैटरी नेटवर्क को ट्राई कर रही है। कोई फिक्स बैटरी नहीं है, यहाँ पे बैटरी का आप स्विच कर सकते हो, स्वैप कर सकते हो और नई बैटरी लगा के अपनी गाड़ी को यहाँ पे चला सकते हैं। इसके लिए स्वैपिंग नेटवर्क का होना काफी ज्यादा जरूरी है। इसके साथ ही यहाँ पे 102 किलोमीटर की सर्टिफाइड रेंज देखने को मिलेगी, स्मार्ट कनेक्टिविटी है। देखा जाए तो एक्टिवा इलेक्ट्रिक एक काफी बेटर और प्रीमियम प्रोडक्ट है, लेकिन अभी भी इसकी प्राइसिंग नहीं बताई गई है और रेंज इसकी यहाँ पे थोड़ी सी यहाँ पे कम देखने को मिलती है। इसके साथ ही देखने वाली बात है कि जो स्वैपिंग नेटवर्क रहता है ये कितने अच्छे तरीके से एफिशिएंट रहता है, इसको कितने अच्छे तरीके से होंडा एस्टेब्लिश कर पाता है और चार्जिंग वाली प्रॉब्लम को यहाँ पे किस तरीके से सॉल्व करवाता है। क्योंकि इससे पहले कई सारी कंपनी ने स्वैपिंग नेटवर्क को ट्राई किया था लेकिन मार्केट में चली नहीं, जैसे कि बाउंस ने भी ट्राई किया था, एक टाइम पे रिवोल्ट ऐसी कंपनी ने भी ट्राई किया था, लेकिन इनके भी स्वैपिंग नेटवर्क यहाँ पे बंद हो गए। इसके साथ एक इंटरेस्टिंग चीज मैंने देखी कि ये प्रोडक्ट बिल्कुल वैसे जैसे इन्होंने जापान या दूसरे ग्लोबल मार्केट्स में लॉन्च करे थे, वही चीज़ों को इंडिया के अंदर उठा कर ले आए हैं, लेकिन कोई खास या बड़ा मेजर चेंज इन्होंने नहीं किया। चाहे बैटरी पैक के बारे में बात करें या फिर स्पीड्स के बारे में बात करें, यहाँ पे कोई भी चेंजेस नहीं है। लेकिन अगर इन्हें इंडियन मार्केट में सक्सेसफुल होना है ना, तो इन्हें अपनी जो प्रेजेंस होगी पैन इंडिया करनी पड़ेगी, सर्विस नेटवर्क चारों तरफ देना पड़ेगा और प्रोडक्ट को भी अफोर्डेबल रखना पड़ेगा। प्लस यहाँ पर ज़्यादा रेंज वाले प्रोडक्ट्स भी निकालने पड़ेंगे, क्योंकि अभी जो रेंज आ रही है वो कंपैरिजन में जो दूसरे प्रोडक्ट्स हैं मार्केट में उनसे थोड़ी सी यहाँ पे कम है। देखते हैं यहाँ पे होंडा एक्टिवा इलेक्ट्रिक की कीमत वगैरह यहाँ पे क्या रहती है। इसके साथ ही यहाँ पे बात करना चाहूंगा कि टेलीकॉम ऑपरेटर्स के साथ एक इंटरेस्टिंग चीज हो रही है और वो ये है कि यहाँ पे सभी कंपनीज को अब अवेलेबल करवाना होगा अपनी वेबसाइट के अंदर two G, three G, four G और फाइव जी कवरेज का मैप, यानी कि पूरे इंडिया का मैप होगा। वहां पे ये देख के बताना होगा कि किस एरिया में कौन सा कवरेज कैसा है, टू जी का कवरेज है कि थ्री जी है कि फोर जी है कि फाइव जी है, जिससे लोगों को पता चले कि इंडिया में एग्जैक्टली में फाइव जी का कवरेज कितना है, फोर जी कितना है, और इससे लोगों को ये मदद मिली कि उनके एरिया में एग्जैक्टली में नेटवर्क की क्वालिटी और कवरेज वगैरह कैसा है। ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज लेकर आए हैं। इसके साथ ही टी आर आई की सितंबर मंथ की रिपोर्ट भी आई है और उसे देख के पता चलता है कि मार्केट बहुत तेजी से चेंज हो रहा है। जैसे कि जियो के बारे में बात करें तो जियो ने 7.9 मिलियन सब्सक्राइबर को लॉस कर दिया। इसके साथ ही वोडाफोन आइडिया के बारे में बात करें तो तकरीबन 1.5 मिलियन सब्सक्राइबर को लूज किया। एयरटेल ने 1.4 मिलियन सब्सक्राइबर को लूज किया। एमटीएनएल ने तकरीबन 2000 सब्सक्राइबर लूज करे। लेकिन वही बात करें बीएसएनएल की तो 8.49 लाख सब्सक्राइबर अर्न करे, जो कि सिंपल सी बात है कि काफी इंटरेस्टिंग चीज हो जाती है। और देख के ऐसा लगता है कि टेलीकम्युनिकेशन वाले मार्केट में बीएसएनएल कमबैक कर रहा है और कई सारे लोग एक अफोर्डेबल सिम कार्ड के लिए पीछे बीएसएनएल के पीछे जा रहे हैं। हालांकि बीएसएनएल को सच बताऊं यहाँ पे नेटवर्क को इंप्रूव करने की जरूरत है और अपने आप को स्टेबल नेटवर्क करने की जरूरत है। फोर जी के ऊपर भी काम करे और फाइव जी भी अगर लेकर आए तो बहुत ही अच्छी चीज रहेगी। हालांकि बात की जाए तो सिंपल सी बात मैंने देखी कि जिन लोगों के पास मल्टीपल सिम कार्ड थे वो अपने सेकेंडरी और थर्ड वाले जो सिम कार्ड उन्हें बंद कर रहे हैं और किसी को सेकेंडरी सिम कार्ड रखना है तो बीएसएनएल के पीछे जा रहे हैं, क्योंकि उसे चला पाना, उसे यूज करना यहाँ पे कंपेरेटिवली काफी आसान है। तो ये एक चीज है। और इसके साथ ही अब मैं बात कर सकता हूँ आप लोगों से यहाँ पर मिस्टर राहुल शर्मा के बारे में, जैसे अगर आप लोगों को नहीं पता तो ये पहले माइक्रोमैक्स कंपनी के को फाउंडर रह चुके हैं, रिवोल्ट कंपनी भी स्टार्ट करी थी, लेकिन अभी अपना एक नया वेंचर लेकर आ गए जो कि है स्ट्रीम बॉक्स, और उसके अंदर उन्होंने डोर नाम का एक स्पेशल क्यू एलईडी टीवी उन्होंने लॉन्च किया है। और इस टीवी को बताऊं वो कैसे बेच रहे हैं, इस टीवी को ऐसे भी नहीं बेच रहे कि आप अपफ्रंट पैसा देके पूरा का पूरा टीवी ले लो, ये टीवी एज अ सर्विस बेच रहे हैं, यानी कि एक फिक्स अमाउंट दो और उसके बाद टीवी आप अपने घर ले आओगे, उसके बाद हर महीने आप कुछ पैसा देते रहो, जिसमें से जो पैसा रहेगा वो टीवी को किराए के रूप में भी रहेगा, प्लस आप उतने पैसे की जो ओटीटी ऐप्स होती है ना वो भी यहाँ पे यूज कर पाओ। ये एक यूनिक और नया कंसेप्ट लेकर आए, लेकिन देखने वाली बात है कि इस टाइप का कंसेप्ट चलेगा कि नहीं चलेगा। उनके पास्ट के वेंचर्स के बारे में बात करें तो माइक्रोमैक्स रह चुका है, यू टेली वेंचर्स रह चुका है और रिवोल्ट रह चुका है, लेकिन ये चीज़ यहाँ पे कितना बड़ा सक्सेसफुल होती है कि नहीं होती और लोगों का ध्यान इसके ऊपर जाता है कि नहीं जाता, देखने वाली बात होगी यहाँ पे।
थैंक यू यहाँ बने रहने के लिए। ये थे इस हफ्ते का पॉडकास्ट, यहाँ पे कुछ tech न्यूज़ के बारे में मैंने आपसे बात करी यहाँ पे। थैंक यू बने रहने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ अपने नेक्स्ट पॉडकास्ट के अंदर। Good bye.